हे एवरीवन, आज के जो वीडियो है इसमें मैं आपको एक रिलेशनशिप की बहुत ही अमेजिंग सी success story बताऊंगी, जिसे सुनने के बाद आप भी समझ जाओगे कि अफर्मेशंस में कितनी ज़्यादा पावर होती है। उसके पहले मैं आपसे कहना चाहूँगी कि अगर अभी तक आपने कोर्स बुक नहीं लिया है तो उसे ज़रूर ले, फॉलो करें। उसे फॉलो करने से आपकी वाइब्रेशन हाई होगी, आपके सोचने का तरीका बदलेगा और याद रखना, जैसे ही सोचने का तरीका बदलेगा, आप जो चाहते हो आप उसे मैनिफेस्ट कर पाओगे, क्योंकि सब कुछ हमारी सोच पर ही निर्भर करता है। आप हमेशा जानते हो इस, और उसके लिए आपको मुझे मेल करना है या फिर मेरे Instagram पे मैसेज करना है और मेरे चैनल के थ्रू ही आप दोनों पे जाएंगे। आप लोगों के success stories पढ़ सकते हो। मेरे Instagram पे मैंने बहुत सारी success story अपलोड की है, वहाँ पढ़ना, या फिर चैनल के कम्युनिटी टैब पे भी मैंने पोस्ट की है। ये जो स्टोरी है ये मोनिका की है और ये लिखती हैं, हेलो दी, मैंने आपके Affirmation वाली वीडियो देखी थी दे और सोचा ट्राई करती हूँ। मेरे पार्टनर मुझसे बात नहीं कर रहे थे एक मंथ से। कल मैंने आपकी वीडियो देखी और ट्राई की दी, आज उनकी कॉल आ गई और उन्होंने वही कहा जो मैंने Affirmation करी थी। Thank you so much the, thank you universe. वाह, कितनी बड़ी मैनिफेस्टेशन है ये। सोचो, एक मंथ से जो कि बातचीत बंद थी, बात नहीं हो रही थी, वो एक दिन में ही इन्होंने मैनिफेस्ट कर लिया। इन्होंने वीडियो देखा, Affirmation बनाया और उस Affirmation ने वर्क किया। Affirmation की वीडियो की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप भी उसे देखो और अपने लाइफ में कुछ भी मैनिफेस्ट करो। ये ना सिर्फ आपके रिलेशनशिप के लिए है, बल्कि आपके जॉब, एग्जाम क्लियर करना है, कोई सक्सेस है, हेल्थ इशू है, या फिर लाइफ की कोई और एरिया है जहां आप सक्सेस चाहते हो, वहां अफर्मेशंस यूज़ करो। याद रखना कि अफर्मेशंस बहुत ज़्यादा और जल्दी वर्क करते हैं। अफर्मेशंस क्योंकि हमारी सोच ही होती है और कुछ भी नहीं होती। Affirmation क्या है? एक थॉट है। वो थॉट जो आप चाहते हो वो आपको रिप्लेस करना है उस थॉट से जो आप नहीं चाहते। जैसे कि आप सोचते हो मैं फेल हो जाऊंगी किसी एग्जाम में, तो आपको इसे बस चेंज कर लेना है कि मैं कोई भी एग्ज़ाम आसानी से क्लियर कर सकती हूँ। अगर आप इस तरीके से सोचना स्टार्ट करते हो, प्रैक्टिस स्टार्ट करते हो किसी एक एरिया में भी, तो दूसरे एरिया में आपको चेंजेस लाना बहुत ही आसान हो जाता है। ऐसा समझ लो कि घर गंदा है और आपने एक छोटे से रूम से सफाई स्टार्ट की और आपने उस रूम को साफ कर लिया, तो आपको आइडिया हो जाता है कि किस तरीके से सफाई करनी है और किस तरीके से आसान होता है। ये सब मेरा एक एक्सपीरियंस है। जब मैंने अपनी मेंटल जो है क्लीनिंग स्टार्ट करी थी तो मैंने भी एक छोटे से एरिया को लिया था और वहाँ से स्टार्ट किया था, तो मुझे आइडिया मिलता चला गया कि मुझे क्या करना है, किस चीज़ से मुझे सक्सेस मिलती है। वही सेम चीज़ आपको भी करनी है। एक एरिया लो जिससे आप सबसे ज़्यादा परेशान हो, उसमें चेंज करने की कोशिश करो। बाकी चीज़ें तो आपके लिए आसान हो जाएंगी, क्योंकि आप सबसे मुश्किल काम जब कर लेते हो तो और चीज़ें और भी आसान हो जाती हैं। तो चाहे आप छोटे रूम से स्टार्ट करो या बड़े रूम से, यानी कि अपने बड़ी प्रॉब्लम से स्टार्ट करो या छोटी प्रॉब्लम से, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप इजीली मैनिफेस्ट कर सकते हो। और रिलेशनशिप की मैंने एक गाइड भी तैयार की है, बहुत ही सोच समझ के लिखा है, अफर्मेशंस किस तरीके से क्लीन करना है, चीज़ों को चेंज करना है, वो मैंने तैयार की है। उसके लिए भी आपको मुझे मेल करना है या फिर मुझे इंस्टा पे मैसेज करना है।
साथ ही मैं आपको ये बता दूं कि मेरा जो तीसरा चैनल है वो है universal Truth लाइव। वहाँ पे मैं आपके क्वेश्चंस के आंसर दूंगी। हर दिन पांच क्वेश्चंस के आंसर आपको मिलेंगे वहाँ पे, जो आप कमेंट सेक्शन में करोगे, जिस पे ज़्यादा लाइक होंगे। और आज शाम छः बजे वहाँ पे आपको अपलोड हो जाएगा वीडियो, आप उसे देखना। उसमें मैंने पांच क्वेश्चंस लिए हैं पिछली वीडियो से, जहाँ पे आपने कमेंट किया था वहाँ से, और उसमें मैं आपको बताऊंगी कि आपको अपनी प्रॉब्लम के लिए क्या करना है और आपके डाउट्स क्लियर होंगे। उस चैनल की लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से सब्सक्राइब कर लो। और अब वहां पे आपको प्रॉब्लम के सॉल्यूशन मिलेंगे। यहाँ पे आपको success story में शेयर करूंगी लाइफ के हर फील्ड से। और जो सेकंड चैनल है universal Truth बुक, उसके भी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ से आप सिंपली जो चीज़ें मैं सिखाती हूँ, जैसे अफर्मेशंस कैसे फॉलो करने हैं, ये सारी बातें मैं उस चैनल पे अपलोड करूँगी। तो सारे चैनल्स को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको वीडियोस मिले और आपकी हेल्प हो सके। आज की इस वीडियो को मैं इतना ही रखूंगी। Thank you so much for watching. God bless you all and I love you all.